जय हिंद स्टूडेंट्स, वेरी गुड मॉर्निंग। आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं for JIGL, which is Interpretation of Statutes। और आज हम लोगों की Interpretation of Statutes की क्लास नंबर 1 है। Interpretation of Statutes class number 1। आज के, आज की क्लास में हम लोग एक्चुअली सीखेंगे कि लॉ को कैसे करके इंटरप्रेट किया जा सकता है, कैसे उसको रीड करना चाहिए, हर एक चीज के बारे में। Interpretation of Statutes class number 1। आज की क्लास में हम आपको मॉड्यूल से एक बार ये सारी चीजें रेफर करवा रहे हैं, बाद में हम आपके साथ कल की क्लास में इसके नोट्स को शेयर करेंगे, तो आप इसके नोट्स को फिर साथ-साथ में रेफर कर लीजिएगा। तो आज हमारा मेन ऑब्जेक्टिव इसको समझना होगा। ओके, देखिए Interpretation of Statutes का मतलब क्या हुआ, हम लोग कई बार लॉ को पढ़ तो लेते हैं लेकिन उसको इंटरप्रेट करने के लिए या समझने के लिए बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे, अ, आप लोगों ने कंपनीज एक्ट, क्योंकि हम लोग CS फील्ड को बिलोंग करते हैं, आप सभी CS स्टूडेंट्स हैं, तो आप कहीं ना कहीं, अ, कंपनीज एक्ट से बहुत रिलेट करते हैं। उसमें आप एक वर्ड पढ़ते हैं, वर्ड पढ़ते हैं कि a company is a body corporate, yes और नो। और कई जगहों पे और भी आप शब्द पढ़ते हैं, it is a body corporate, corporate. तो what do you mean by corporate, what do you mean by body corporate? तो कंपनीज एक्ट में वो भी समझाया गया कि बॉडी कॉर्पोरेट शब्द का मतलब होता है कंपनी, कोऑपरेटिव सोसाइटी या, या एलएलपी। ये सारी की सारी चीजें किसमें आ जाती हैं आपकी बॉडी कॉर्पोरेट के अंदर। बेसिकली वो एंटिटी जिनका एक सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस होता है, और ये कुछ चीजें थी जिनको बॉडी कॉर्पोरेट में इंक्लूड किया गया। तो वो था कॉर्पोरेट शब्द का मतलब। लेकिन ये कॉर्पोरेट शब्द का मतलब हमको कंपनीज एक्ट में दे दिया गया था कि नहीं दे दिया गया था? दे दिया गया था। इसे हम लोग कहते हैं, अ, स्टैट्यूटरी Interpretation। स्टैट्यूटरी Interpretation यानी हमारा लॉ खुद उस शब्द को इंटरप्रेट करके बता रहा है कि देखो इस शब्द का ये मायना है, इस शब्द के ये मायने और इस शब्द के ये मायने। लेकिन अगर हमको बॉडी कॉर्पोरेट शब्द का मतलब न दिया होता कंपनीज एक्ट में तो हम लोग क्या करते, कुछ ना कुछ उसका मतलब निकालते, यस और नो। हम लोगों को उसका कुछ ना कुछ मतलब निकालना पड़ता।
और फिर उस शब्द का मतलब निकालने के लिए हम लोगों को देखना पड़ता है कि बॉडी कॉर्पोरेट के अंदर में कॉर्पोरेट शब्द का मतलब क्या होता है, कॉर्पोरेट शब्द आमतौर पे किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, तरह-तरह की चीज़ों को फिर हम लोग सोचते और फिर कहते हैं कि अगर ये बॉडी कॉर्पोरेट है, जैसे हम लोग कहते हैं foreign company, foreign company, Indian company, company मतलब क्या, जो इंडिया की कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है, और फॉरेन कंपनी मतलब कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट। तो बॉडी कॉर्पोरेट शब्द का मतलब हम लोग समझते हैं कि हाँ वो एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, उसको हम लोग कहीं ना कहीं इंटरप्रेट करते या नहीं करते, करते। तो वो इंटरप्रिटेशन होती है non statutory interpretation. Non statutory का मतलब वो लॉ में दी हुई नहीं है। स्टैट्यूट का मतलब क्या होता है, लॉ। अच्छा, जब हम लोग बात करते हैं लॉ की, जब हम लोग बात करते हैं लॉ की, तो लॉ का मतलब क्या होता है? लॉ का मतलब केवल एक्ट होता है, एक्ट के साथ साथ में, अ, आपका जुडिशियल इंटरप्रिटेशंस भी उसमें आ सकते हैं, उसी के साथ साथ में उसके अंदर में, अ, आपके कॉन्स्टिट्यूशन भी एक उसका पार्ट है। तो लॉ या स्टैट्यूट एक बहुत ही वाइड चीज है, इसमें आपके एक्ट्स भी आते हैं, इसमें आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस भी आते हैं, इसमें ढेर सारी चीजें आती हैं कि नहीं आती हैं। Even constitution is a part of the statute और not? Yes, it is a part of it. तो a statute has been defined as the will of the legislature. Legislature क्या कहना चाहता था, उसका विल क्या था, वो क्या करना चाहता है। तो ये किसकी डेफिनेशन थी? मैक्सवेल की। मैक्सवेल ने इसको डिफाइन किया as the will of the legislature. और फिर बाद में क्रॉफर्ड की डेफिनेशन आई, इन्होंने कहा कि the will of the legislature expressed according to the form necessary to constitute as a law of the state. यानी एक ऐसा विल ऑफ द लेजिस्लेचर, क्योंकि लेजिस्लेचर का विल तो बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन उसको नेसेसरीली लॉ के फॉर्म में उतार दिया गया हो, तो will of the legislature expressed according to the form necessary to constitute as a law of the state and rendered authentic by certain prescribed form and solemnities. What does it mean? कि एक ऐसा विल जिसको कि कॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया as the law of the state, क्योंकि विल तो हमारी बहुत चीजों का हो सकता है। हमारी लेजिस्लेचर हो सकता है कि माइनर्स के लिए अलग-अलग प्रकार के लॉज बनाना चाहे, अभी हो सकता है बनाए हो, हो सकता है ना बनाए हो। तो एक ऐसा लॉ जिसको कि कॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया, ऐसा विल जिसको कॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया as the law of the state. और फिर इसके बाद एक और डेफिनेशन है as per the Boyer's law dictionary. Again ये एक, अ, हम कह सकते हैं ज्यूरिस्ट थे, या हम एक लीगल एक्सपर्ट के तौर पे इनको बुला सकते हैं, पुराने ये सारे एक्सपर्ट्स हैं। A law that is established by the act of the legislative power. इन्होंने कहा कि लॉ सिर्फ वही है जिसको कि एस्टैब्लिश्ड बाय द लेजिस्लेटर है, यानी एक एक्ट या कानून पास करके जो कर दिया गया वो लॉ है, बाकी कुछ लॉ नहीं है। ऑब्वियसली हर किसी का अपनी अपनी डेफिनेशन है, हर किसी का अपना अपना कहना है कि स्टैट्यूट क्या है, बिकॉज हम लोग पढ़ रहे हैं Interpretation of Statutes. तो what do you mean by statute? It is basically a law वो लॉ जो कि पहले कहा गया कि विल है, फिर कहा गया कि वो लॉ जिसकी विल भी थी और जिसको अप्लाई कर दिया गया to form it as a law of the state. और बेसिकली कहा गया कि लॉ ऑफ द स्टेट मतलब भी क्या, जिसको कि इनैक्ट किया गया यूजिंग द लेजिस्लेटिव पावर्स, जिसको इनैक्ट किया गया यूजिंग द लेजिस्लेटिव पावर्स। ठीक है, चलिए आगे है कि स्टैट्यूट्स अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं। स्टैट्यूट्स कितने प्रकार के हो सकते हैं? It can be a codifying statute, declaratory, remedial, amending, consolidating, enabling, disabling, penal. सबसे पहले क्या है? कोडिफाइंग। कोडिफाइंग करने का मतलब उसको लिख देना, वर्ड्स में कन्वर्ट कर देना। जैसे, जैसे, अ, मान लीजिए हमने कहा कि अभी लॉ ऑफ टॉर्ट्स है, लेकिन ये प्रॉपरली कोडिफाइड नहीं है, तो अगर हम उसको कोडिफाई कर दें then it will become a particular written law, yes और नो, वो एक एक्ट के तौर पे वो प्रेजेंट हो जाएगा। फिर उसके बाद, अ, वैसे ही करके और भी बहुत ढेर सारे लॉज हो सकते हैं जो कि कोडिफाइड ना हो, हम मानते हैं, लेकिन प्रॉपरली कोडिफाइड नहीं है। तो जब उनको कोडिफाई यानी लिख दिया जाएगा तो it will become a codified law. ठीक है। अच्छा, हमारे यहाँ पे कुछ चीजें कोड्स के फॉर्म में होती हैं, कुछ चीजें एक्ट के फॉर्म में होती हैं। जैसे Indian penal code, uh, criminal procedure code, insolvency and bankruptcy code, ये सारे कोड्स होते हैं ना। तो ये बेसिकली आपको बताते हैं कि, अ, उसके ऊपर का लॉ क्या है। जैसे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड अलग-अलग प्रकार के इंसॉल्वेंसी के प्रोसीजर से डील करता है, तो दो चार एक्ट को मिलाकर के इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड बना दिया गया। तो बेसिकली कोड्स होते हैं आपके लॉज। कोड क्या होता है? लॉ। बस एक या एक से ज्यादा लॉज को मिलाकर के कोड बनाया जाता है। लेकिन यहाँ पे कोडिफाइंग शब्द जो लिखा गया है, तो कोडिफाई करने का मतलब उसको वर्डिंग्स में लिख देना, जो आमतौर पे माना जाता है उसको वर्डिंग्स में लिख देना, चढ़ा देना। ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर हम कहें कि आमतौर पे, अ, अगर हम कहें कि कोई भी एक, पहले मान लीजिए ब्लैक मनी था, अब ब्लैक मनी के रिगार्डिंग में स्ट्रिक्ट एक्शंस लिए जाते थे, उसके अगेंस्ट में ये ये चीजें एक थी कि इतना सजा दिया जाएगा, ये सजा दिया जाएगा, वो सजा दिया जाएगा, उसको अगर कोडिफाई कर दिया गया एज अ सेपरेट लॉ, या मनी लॉन्ड्रिंग था, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए एक अलग से एक्ट बना दिया गया, तो ये सब कोडिफाई हम कर देंगे कि वो कोडिफाई हो गया। ठीक है। Codifying means codify the unwritten law. Declaratory का मतलब एक ऐसा लॉ जो कि कुछ नया नहीं बताता है, जो एग्जिस्टिंग लॉ है उसी को डिक्लेयर यानी एक्सप्रेस कर देता है। जैसे कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है, मान लो तुमने सुना कंपनीज एक्ट में जगह जगह पे, हम कंपनीज एक्ट का रेफरेंस इसलिए ले रहे हैं ताकि तुम लोग रिलेट कर सको। कंपनी लॉ के हम मान के चलते हैं कि तुम लोग बहुत एक्सपर्ट हो, ठीक है। तो कंपनीज एक्ट में जगह जगह पे शब्द इस्तेमाल किया गया है ईयर। अब कहीं पे शब्दों का मतलब होता है कैलेंडर ईयर, कहीं पे शब्दों का मतलब होता है, अ, फाइनेंशियल ईयर। तो किस जगह पे कैलेंडर ईयर, किस जगह पे, अ, फाइनेंशियल ईयर है, ये कभी-कभी तो हम लोग खुद अपने हिसाब से निकाल लेते हैं, इंटरप्रेट कर लेते हैं, नहीं तो फिर लॉ एक क्लैरिफिकेशन निकालता है कि यहाँ पे जब हम कहना चाहते थे तो इसका मतलब था कैलेंडर ईयर, और इस जगह पे जहाँ हमने लिखा उसका मतलब है फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। अगर हम अकाउंट्स की बात कर रहे हैं तो it means a financial year, अगर हम डायरेक्टर के रेसिडेंस की बात कर रहे हैं it means a calendar year, board meeting की बात कर रहे हैं it means a calendar year, right. तो वो डिक्लेरेटरी हो गया। डिक्लेरेटरी मतलब they do not profess to make any alteration, कोई ऑल्टरेशन नहीं करना चाहता। बोर्ड मीटिंग में वो होता है कैलेंडर ईयर। तो declaratory means they do not profess to make any alteration, they do not make any alteration, but they merely dis-, uh, explain या declare what the law is. फिर एक होता है रेमेडियल। रेमेडियल माने क्या? When it alters the common law और द जज मेड लॉ। जैसे से फॉर एग्जांपल अगर हम आपसे कहें कि, अ, कोई एक पर्टिकुलर, कोई एक पर्टिकुलर लॉ आया उसके ऑल्टरेशन में, जैसे कंपनीज एक्ट ही, कंपनीज एक्ट के अमेंडमेंट एक्ट आते रहते हैं 2017, 18, 20, ये सब एक तरीके से क्या हो जाता है। अ, अच्छा, इसमें भी हम इसको क्या रेमेडियल लॉ कहें तो नहीं, बेसिकली अमेंडिंग लॉज हो जाते हैं। रेमेडियल लॉ हम और ज़्यादा उसको कह सकते हैं, जैसे मान लीजिए अगर कोई जजमेंट आया, ठीक है, या फिर कोई एक ऐसा कॉमन लॉ है जिसको कि हमें करेक्ट करना है, उसमें कोई एक चीज़ है जो कि दिक्कत पैदा कर रही है, हमको उसके लिए एक अमेंडमेंट पास करना है, तो हम लोग उसे कह सकते हैं एक प्रकार का रेमेडियल लॉ, ठीक है। When they alter the common law और द जज मेड, यानी नॉन स्टैट्यूटरी लॉ। जैसे मान लीजिए कोई जजमेंट आया किसी चीज़ के लिए और वो जजमेंट हमको लगता है कि सही नहीं है, तो हम उसके खिलाफ एक कानून बना सकते हैं ना। भाई जज हमेशा कानून को इंटरप्रेट करेगा, तो अगर हमको लगता है कि जज ने कोई डिसीजन लिया और वो सही नहीं है, तो हम एक लॉ बना सकते हैं उस चीज के खिलाफ, ठीक है, यानी उस पर्टिकुलर एस्पेक्ट के खिलाफ। अमेंड करने का मतलब किसी स्टैट्यूट या लॉ को अमेंड करना। ये पूरा चैप्टर इस प्रकार से नहीं चलता रहेगा, भी छोटे-छोटे प्रोविजंस हैं, छोटे-छोटे पोर्शंस हैं इंट्रोडक्शन के, वो हम आपको समझा रहे हैं। फिर एक होता है कॉन्सोलिडेटिंग लॉ। कॉन्सोलिडेटिंग लॉ मतलब जो तरह-तरह के लॉज को एक लॉ बना के कॉन्सोलिडेट करे। जैसे अपना जब जीएसटी आया तो जीएसटी ने आपके कौन-कौन से लॉज को एक साथ कर दिया। एक्साइज ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी लगती थी मैन्युफैक्चरिंग पे, सर्विस टैक्स, ठीक है, सेल्स टैक्स, वैट, तो फिर इन सबको एक साथ मिला दिया ना, कॉन्सोलिडेट कर दिया, प्लस और भी कई तरह-तरह के इनडायरेक्ट टैक्सेस।
Enabling when they remove a restriction या डिसेबिलिटी, जब किसी, अ, रिस्ट्रिक्शन या डिसेबिलिटी को हटाया जाए, ठीक है। जैसे, अ, मान लीजिए अगर कहीं पे कोई रिस्ट्रिक्शंस है, अ, अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ठीक है, अनटचेबिलिटी वगैरह को अबॉलिश करना, इस तरीके से जुड़ा हुआ जो इनेबलिंग लॉज है, जो कि आपको कोई राइट्स कन्फर करते हैं, जो आपको कुछ राइट्स कन्फर करते हैं, उनको हम लोग कहते हैं इनेबलिंग। समझ गए बात को? और एक होता है डिसेबलिंग। डिसेबलिंग, डिसेबलिंग मतलब आप ये चीज नहीं कर सकते हो। जैसे मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, आप मनी लॉन्ड्रिंग नहीं कर सकते हो। ब्लैक मनी से जुड़े हुए एक्ट्स, आप ब्लैक मनी सर्कुलेट नहीं कर सकते हो। तो ये सब क्या है? डिसेबलिंग, ठीक है। अनऑथराइज्ड एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी, ये सब आप नहीं कर सकते हो। तो इन सब चीजों से जुड़े हुए एक्ट्स क्या हो जाएँगे? डिसेबलिंग या रिस्ट्रेनिंग। इनेबलिंग में हम अपने फंडामेंटल राइट्स को भी इनेबलिंग लॉज के एग्जाम्पल में ले सकते हैं ना, ये हमको क्या कर रहे हैं? इनेबल कर रहे हैं। लेकिन, अ, अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी ये क्या कर रहा है? डिसेबल कर रहा है कि आप एक तरीके से अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस नहीं कर सकते। हम ये भी कह सकते हैं कि हाँ हमको इक्वल राइट है, तो वो एक तरीके का इनेबलिंग लॉ भी हो सकता है या डिसेबलिंग भी। कुछ पावर दे रहा है आप समझो तो इनेबलिंग, और हमसे कुछ पावर ले रहा है तो disabling. Fundamental rights generally enabling, ठीक है। Right to equality is enabling us कि we have an equal right. Fundamental duties तो बेसिकली मैंडेटरी है ही नहीं, तो as such as a right है ही नहीं वो। और लास्ट में क्या होता है? पीनल। पीनल मतलब जो पेनल्टी लगाए, पीनल मतलब जो पेनल्टी लगाए, टू इम्पोज अ पेनल्टी और फॉरफीचर, ठीक है। जैसे, अ, हम आपसे कह सकते हैं कि आपके कुछ एक्ट्स हैं, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, वो आपको एक प्रकार से किसी भी तरीके से अगर आपने कुछ गलत किया वो आपको एक पेनल्टी आपके ऊपर में इम्पोज करता है। अरे इंडियन पीनल कोड है, इंडियन पीनल कोड होता है कि नहीं होता है? वो, वो एक तरीके से क्या करता है, आपको जगह जगह पे बताता है कि कौन कौन से क्राइम्स के लिए कौन कौन सी पेनल्टी आपके ऊपर में इम्पोज हो सकती है, है कि नहीं? तो ये सब क्या है? पीनल लॉस। तो जो कुछ अनरिटन लॉ को लिखे, कोडिफाई करे, कोडिफाइंग लॉस। रिटन लॉ को केवल, अ, डिक्लेयर करे या एक्सप्लेन करे, डिक्लेरेटरी। अगर ऑल्टर करे कॉमन लॉ को या किसी जज मेड लॉ को, नॉन स्टैट्यूटरी लॉ को, तो उसे कहते हैं रेमेडियल। अगर अमेंड करे स्टैट्यूटरी लॉ को, अमेंडिंग। अगर वेरियस लॉज को एक साथ लेकर के आए, कॉन्सोलिडेटिंग।
और अगर इनेबल करे, किसी रिस्ट्रिक्शन को रिमूव करे तो फिर इनेबलिंग, और अगर कोई रिस्ट्रिक्शन इंपोज करे कि आप ऐसा नहीं कर सकते वैसा नहीं कर सकते, डिसेबलिंग, ठीक है। और पीनल मतलब पेनल्टी इंपोज किया, ठीक है। क्या objectives होते हैं INTERPRETATION के? बस ये पढ़ने के बाद फिर हम लोग INTERPRETATION के लॉज पढ़ेंगे। क्या objectives होते हैं INTERPRETATION के? देखो कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है कि जो लॉ मेकर होता है वो भी कोई बहुत बड़ा ऐसा तो है नहीं कि एकदम उसकी इंग्लिश भी तगड़ी, उसकी लॉ मेकिंग भी तगड़ी, उसका ग्रामर भी तगड़ा और वो सारी चीज़ें एकदम बढ़िया से समझ ही पा रहा है। हो सकता है कि वो अच्छे से नहीं समझा पाया है, अच्छे से नहीं लिख पाया। जैसे से फॉर एग्जाम्पल, से फॉर एग्जाम्पल अगर हमने आपसे कहा, अगर हमने आपसे कहा कि आ, आपको, आपको होमवर्क कल 10 बजे तक कंप्लीट कर लेना है, आपको होमवर्क कल 10 बजे तक कंप्लीट कर लेना है, तो बताओ कब तक कंप्लीट करना है? कल सुबह के 10 बजे या रात के 10 बजे तक? आपको होमवर्क कल 10 बजे तक कंप्लीट कर लेना है, हम उसको चेक करेंगे। क्लासेस सुबह चलती हैं, तो क्या मेरे कहने का मतलब सुबह के 10 बजे ही होगा, शाम के 10 बजे नहीं हो सकता? हो सकता है। तो तुम कैसे इंटरप्रेट करोगे उसको? तुम कैसे, तुम्हारे पास एक चॉइस है कि नहीं है? हम्म, हाँ। अब देखो यहाँ पे ना, यहाँ पे ना तुम लोग नियम लगा रहे हो, सर होमवर्क आपने कहा कि होमवर्क 10 बजे तक कंप्लीट कर लेना है, ठीक, क्योंकि आप उसको चेक करना चाहते हैं। इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या था आपका? उसको चेक करना। तो अगर आप, अगर आप उसको 10 बजे शाम का मानेंगे तो फिर आप उसमें एक मिसचीफ कर रहे हैं, शैतानी बदमाशी कर रहे हैं, ठीक है, हम नहीं कर रहे हैं, आप लोग कर रहे हैं। और ऐसे मिसचीफ को नहीं करना चाहिए। आपका ऑब्जेक्टिव जो है इस लॉ को बनाने का वो ये था कि हमें होमवर्क चेक करना है, तो उसके अंदर में जरूर मतलब 10 बजे का मतलब होता होगा सुबह के 10 बजे और ना ही कि रात के या शाम के 10 बजे का, ठीक है। तो it must be A M and not P M. तो आपने INTERPRETATION किया या नहीं किया? किया। तो ये INTERPRETATION हम लोगों को सीखना पड़ेगा। अब भाई लॉ मेकर ने उस वक्त लिखते वक्त इतना ध्यान नहीं दिया, उसने लिख दिया 10 बजे। अब वो ये लिखने भूल गया कि इट इज 10 ए एम या पी एम या इट इज इन 24 आवर फॉर्मेट या 12 आवर फॉर्मेट।
तो इसीलिए we need interpretation of statutes, ताकि जहां पे अलग-अलग प्रकार की इंटरप्रिटेशन पॉसिबल हो हम उसके करेक्ट इंटरप्रिटेशन पे जा सकें। अब सीधे हम लोग आते हैं, सीधे हम लोग आते हैं क्या प्रिंसिपल्स हैं जो कि इंटरप्रिटेशन के लिए अप्लाई किए जाएंगे। What are the principles to be followed for interpretation? What are the principles to be followed for interpretation? Interpretation के लिए क्या-क्या नियम कायदे फॉलो करने। देखिए दो प्रकार से रूल्स हम लोग पढ़ेंगे, पहले प्राइमरी रूल्स पढ़ेंगे और फिर अदर रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन पढ़ेंगे। पहले प्राइमरी रूल्स में पढ़ते हैं। सबसे पहला कौन सा बताइए? द प्राइमरी रूल या फिर literal construction, the rule of literal construction, the rule of literal construction. What does this mean? What does this mean? This simply means, listen carefully, this simply means कि आप वर्डिंग्स को उनके प्राइमरी या उनके ऑर्डिनरी नेचुरल ग्रामेटिकल मीनिंग के हिसाब से इंटरप्रेट करें और किसी और मतलब से नहीं। किसी भी शब्द को समझने का एक सबसे अच्छा तरीका या किसी भी स्टैट्यूट को समझने का अच्छा तरीका है उसमें लिखे गए शब्दों को उनके ऑर्डिनरी नेचुरल या ग्रामेटिकल मीनिंग, ऑर्डिनरी नेचुरल या ग्रामेटिकल मीनिंग के अकॉर्डिंग इंटरप्रेट करना। The statute must be interpreted according to its ordinary, natural या ग्रामेटिकल मीनिंग. हमको उसके, उसके, अ, उस स्टैट्यूट को उसके ऑर्डिनरी, नेचुरल या ग्रामेटिकल मीनिंग के हिसाब से इंटरप्रेट करना चाहिए, किसी और तरीके से नहीं। इसको हम लोग समझते हैं, इसको हम लोग समझते हैं। जैसे एक बहुत अच्छी केस स्टडी थी, हमने शायद उसका नाम लिखो, हाँ, केस स्टडी का नाम था फिशर वर्सेस बेल, और ये ऑफेंसेस वेपन्स एक्ट 1959 से डील करता था। हम आपको लिखवा देंगे, फिलहाल इसके लिए चिंता ना करें। केस स्टडी का नाम ऐसे था फिशर वर्सेस बेल। अब उसमें हुआ क्या था ये समझो। ऑफेंसेस, ऑफेंसिव वेपन्स एक्ट करके एक एक्ट था, और ये कानून कहता था कि आप किसी को भी ऑफेंसिव वेपन्स यानी जैसे बंदूक वगैरह ऑफर नहीं कर सकते हैं, सेल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, बिना, अ, परमिशन के या बिना बाकी चीजों के आप उसको ऑफर या सेल नहीं कर सकते। अब एक, अ, दुकान थी एक, ठीक है, अब उस दुकान के अंदर में ढेर सारी बंदूकें लगी हुई थी और वो ऑफर नहीं कर रहा था, बस उसके यहाँ पे बंदूकें लगी हुई थी। अब एक केस गया ये इसी, इसी एक्ट को लेकर के कि आप बंदूकों को बेचने का ऑफर कर रहे हैं, क्योंकि हमारे एक्ट में लिखा हुआ था offering any person to sell the offensive weapons will be a crime, और आप क्योंकि आपने अपनी दुकान पर इतनी सारी बंदूकें लगा के रखी हैं, इसका मतलब आप ऑफर कर रहे हैं। तो कोर्ट ने कहा नहीं, दुकान पे बंदूकों को डिस्प्ले करना इज एन ऑफर नहीं, invitation to offer. It is an invitation to offer. हमने ऑफर को रिस्ट्रिक्ट किया इस एक्ट को पास करके, इनविटेशन टू ऑफर नहीं। हम लोगों को इनवाइट कर रहे हैं कि वो हमको आकर के ऑफर करें कि वो बंदूक खरीदना चाहते हैं, लेकिन आपने खुद इसको लेकर के, अ, ऑफर नहीं किया, यानी फिशर ने इसको लेकर के ऑफर नहीं किया, उसने केवल डिस्प्ले किया है। तो ऑफर और इनविटेशन टू ऑफर में अंतर है। तो अगर शब्द ऑफर लिखा हुआ है तो केवल ऑफर को रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा, इनविटेशन टू ऑफर को नहीं। ठीक। अच्छा, अ, वैसे ही करके एक और, एक बार एक केस स्टडी आई, उसके अंदर में कहा गया कि एक, अ, बस स्टैंड था, उसको एक जगह से दूसरी जगह मूव किया जा रहा था। वहां पे लिखा हुआ था कि आपको 30 days from the date of intimation of order, from the date of issue of order या इंटीमेशन ऑफ ऑर्डर आपको इन्फॉर्म करना है अगर आपको इससे मूव करने से कोई दिक्कत है तो। ठीक है। अब 30 days from intimation of order के बाद जाकर के किसी एक पर्सन ने कोई रिक्वेस्ट फाइल किया, कोई एप्लीकेशन फॉर्म फाइल किया कि हाँ हमको ऐसे कोई दिक्कत है ये, तो कोर्ट ने कहा कि देखिए 30 डेज का मतलब 30 डेज जिस दिन से वो ऑर्डर इंटीमेट यानी इशू कर दिया गया था, जिस दिन से वो ऑर्डर इशू कर दिया गया था, तो हम उस वर्ड, उस एक्ट की लिटरल मीनिंग को ही लेकर के चलेंगे, हम किसी और चीज को लेकर के नहीं चलेंगे। लेकिन अब समझना, इस लिटरल कंस्ट्रक्शन से भी ज्यादा जरूरी एक दूसरा नियम है जो कि इसके साथ में कहा जाता है। कहा जाता है कि देखिए लिटरल कंस्ट्रक्शन करिए, आप उस शब्द की ऑर्डिनरी, नेचुरल या पॉपुलर या ग्रामेटिकल, ऑर्डिनरी, नेचुरल या ग्रामेटिकल मीनिंग को देखिए तब तक जब तक वो आपको आपके content object of the statute से डिफ्लेक्ट ना कर दे, उससे हटा ना दे। It leads to an absurdity और the content of the object suggest a different meaning. जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए अगर हमने कहा कि every, uh, this I have paid, I have made a particular rule, ठीक है, and this law shall apply to every man in India, every man in India, ठीक है। तो मैन का मतलब हो सकता है वहां पे स्पेसिफिकली मेल से हो, या हो सकता है मेल फीमेल दोनों से हो, यस और नो। अगर हमारे राइट टू इक्वालिटी में, अ, लिखा हुआ है कि नो पर्सन, एक राइट टू इक्वालिटी हम लोगों ने पढ़ा, उसमें हम लोगों ने पढ़ा नो पर्सन, तो हम लोगों ने पर्सन को इंटरप्रेट किया कि नहीं किया? पर्सन को इंटरप्रेट किया, लेकिन पर्सन को इंटरप्रेट करते वक्त पर्सन को इंटरप्रेट करते वक्त क्या हम लोगों ने वहां पे कंपनीज को भी जोड़ा कि नहीं जोड़ा? जोड़ा। हमने कहा कंपनीज को भी राइट टू इक्वालिटी मिलेगा। ये इनका इंटरप्रिटेशन था, क्योंकि अगर आप कंपनीज को नहीं जोड़ते तो वो उससे एब्जर्डिटी आती, उससे हमारा objective of the law fulfil नहीं होता, क्योंकि वहां पे, वहां पे वो जो राइट देना चाहते थे वो living as well as non living हर एक एंटिटी को देना चाहते थे। तो पर्सन को इंटरप्रेट करते वक्त क्या कहा गया कि person will include body corporates also, yes और नो। अब इसी से जुड़ा हुआ एक और केस स्टडी है जो बहुत बढ़िया केस स्टडी है। इस केस स्टडी का नाम है मोतीपुर जमींदारी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड। मोतीपुर जमींदारी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड इस वर्सेस स्टेट ऑफ बिहार। इस केस स्टडी में क्या हुआ ये सुनिए और समझिए। इस केस स्टडी में क्या हुआ ये समझिए। इस केस स्टडी में कहा गया गन्ना, गन्ना एक वेजिटेबल है या नहीं है? गन्ना क्या एक वेजिटेबल के रूप में क्वालिफाई होता है या नहीं होता है? एक रॉक क्रॉप है या फिर वो एक प्रॉपर एक वेजिटेबल है? वेजिटेबल, देखिए वेजिटेबल की अपनी एक डेफिनेशन है और गन्ना टेक्निकली वेजिटेबल की डेफिनेशन को क्वालिफाई करता है, लेकिन क्या आप उसको सब्जी के रूप में खाते हैं? हम लोग आमतौर पे सब्जी क्या मानते हैं? सब्जी में क्या लेते हो बताओ? आलू मेरा फेवरेट, टमाटर हो सकता है आप लोग का फेवरेट, मेरा नहीं है, और भिंडी, प्याज, यही सब है ना। अब हम लोग, हमने पता नहीं बचपन से कई बार वो पढ़ा है अलग-अलग फैक्ट्स में कि टमाटर आपको पता है एक फ्रूट है, ये नहीं है, लेकिन थोड़ी ना हम लोग टमाटर को, तुम लोग ने कभी ना कभी वो ऐसा कोई पोस्ट देखा होगा तो tomato is a fruit and not a vegetable. अरे भाड़ में क्या, हमारे लिए तो वेजिटेबल है ना। तो क्या तुम ये कहने लगे हो कि आज फल में मम्मी हमको टमाटर खिलाइएगा? नहीं ना, it is, it is considered as a vegetable only. तो गन्ना, गन्ना टेक्निकली एक वेजिटेबल है, बट कॉमनली क्या उसको एक वेजिटेबल माना जाता है कि नहीं माना जाता? तो इसमें कहा गया कि गन्ना टेक्निकली क्योंकि एक वेजिटेबल है तो उसके ऊपर में excise duty, sorry state excise duty थी या वैट का केस था? वैट का केस था, हाँ वैट का केस था। सेल्स टैक्स उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि सेल्स टैक्स स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आता था, तो इसलिए स्टेट ऑफ बिहार का केस था, तो उसके ऊपर सेल्स टैक्स एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि वेजिटेबल्स के ऊपर जीरो परसेंट था, वेजिटेबल्स के ऊपर जीरो परसेंट था, लेकिन गन्ना जिस कैटेगरी में कैटेगराइज किया जा रहा था उस पर आठ परसेंट या पांच परसेंट ऐसे कुछ था। तो बाद में कहा गया कि गन्ना एक्चुअल में एक ग्रीन वेजिटेबल नहीं है, हम सिर्फ उसकी ग्रामेटिकल मीनिंग को नहीं देखेंगे क्योंकि उसकी ग्रामेटिकल मीनिंग को देखने जाएंगे तो हमारा एक्चुअल ऑब्जेक्टिव लॉस्ट हो जाएगा।
ठीक है, समझ गए। एब्सर्ड लगेगा ना, गन्ने को आप ऐसे ग्रीन वेजिटेबल क्लासीफाई कर रहे हो, तो फिर केवल उसकी ग्रामेटिकल मीनिंग को नहीं देखा जाएगा, अगर उस ग्रामेटिकल मीनिंग से हमारा objective of the statute deviate होता है तो। तो वेजिटेबल के तौर पे क्लासिफाई नहीं किया, कोर्ट ने उसको वेजिटेबल के तौर पे क्लासिफाई नहीं किया। अच्छा, आगे ऐसी ही करके केस स्टडी थी बीटल लीफ से जुड़ी हुई। बीटल लीफ से जुड़ी हुई, पान के पत्ते को कहते हैं, पान के पत्ते को कहते हैं बीटल लीव्स, पान के पत्ते को कहते हैं बीटल लीव्स, ठीक है। तो बीटल, बीटल लीव्स, लेकिन टेक्निकली एक्चुअली जिस पेड़ से सुपारी निकाली जाती है उसके पत्ते को टेक्निकली हम कहते हैं, उस जिस यानी यहाँ से सुपारी लिया जा रहा है उसके पत्ते को एक्चुअली बीटल लीव्स कहते हैं टेक्निकली। बट अंग्रेजी में आमतौर पर हम लोग जो बीटल लीव्स कहते हैं वो होता है आपका पान का पत्ता। तो अब क्या हम उसके टेक्निकल मीनिंग देखने जाएँगे या फिर पान के पत्ते को देखने जाएँगे? एज हम तो नॉर्मली जो इस्तेमाल करते हैं उसी को देखने जाएँगे ना। हम उसको देखेंगे क्या, उसके पॉपुलर मीनिंग को, यानी पान के पत्ते को, क्योंकि अगर हम उसके, अ, दूसरी मीनिंग को, उसकी टेक्निकल मीनिंग को अगर देखने जाएँगे तो उससे वो डेविएट हो जाएगा, हमारे एक्ट एब्जर्ड बन जाएगा, ठीक है। तो अगर आप जनरली आपको क्या करना चाहिए, नेचुरल, ऑर्डिनरी या पॉपुलर मीनिंग ही देखनी चाहिए या उसकी ग्रामेटिकल मीनिंग देखनी चाहिए, अनलेस उसकी ग्रामेटिकल या पॉपुलर मीनिंग देखने से उस एक्ट में एब्जर्डिटी आ जाए, it makes the act absurd. इसके लिए आगे हम आपको एक पैराशूट ऑयल का भी केस बताएँगे। पैराशूट ऑयल आप लोगों ने सुना है? हाँ, तो पैराशूट ऑयल के अंदर में क्या होता है, पैराशूट ऑयल में आप देखेंगे उसमें हमेशा लिखा रहता है hundred percent pure coconut oil, edible oil. Edible मतलब खाने योग्य, ठीक है, हंड्रेड परसेंट एडिबल ऑयल। तो बाद में अब जो एडिबल ऑयल होता है उसके ऊपर में कम टैक्स लगता है, ठीक है, जो एडिबल ऑयल था उसके ऊपर में कम टैक्स लगता है, लेकिन जो, अ, कॉस्मेटिक्स होते हैं उनके ऊपर में ज़्यादा टैक्स लगता है। तो बात ये उठी कि पैराशूट कह रहा है कि हमारा एडिबल ऑयल है तो हम कम टैक्स देंगे, और जो, अ, टैक्स डिपार्टमेंट है वो कहता है कि तुम्हारा एडिबल ऑयल कह देने से क्या होता है, ये असल में तो एक कॉस्मेटिक है, विको टर्मरिक नहीं कॉस्मेटिक, ये विको टर्मरिक आयुर्वेदिक क्रीम, बट असल में है वो कॉस्मेटिक, है कि नहीं है बताओ, है।
लेकिन एक आयुर्वेदिक क्रीम कहने से उसके ऊपर में टैक्स रेट कम लगता है। समझे कि नहीं समझे? तो वैसे ही करके पैराशूट ऑयल भी कर रहा था। पैराशूट ऑयल कह रहा था कि क्या एडिबल ऑयल है, लेकिन असल में वो एक कॉस्मेटिक के तौर पे इस्तेमाल। अब इसमें कोर्ट की ना बड़ी अच्छी जजमेंट आई, क्योंकि कोर्ट भी क्या करता, वो एडिबल ऑयल है, अब कोई पका करके खा रहा है तो फिर वो खा रहा है उसी ऑयल में, ठीक है। अब कोई बाल में लगा रहा है तो बाल में लगा रहा है, ठीक है। अब वो जैसे चाहे वैसे कर रहे होंगे, आमतौर पे उसको बालों में लगाने के लिए इस्तेमाल किया। तो कोर्ट ने एक जजमेंट निकाली, उसमें कहा कि 200 ml तक की अगर पैकेजिंग है, अगर 200 ml तक की पैकेजिंग है तो फिर वो कॉस्मेटिक के तौर पे, क्योंकि 200 ml का कोई जनरली एडिबल ऑयल तो नहीं खरीदता है, ठीक है, कि 200 ml भैया तेल देना खाना बनाने के लिए, तो 200 ml तक की पैकेजिंग है तो वो कॉस्मेटिक है, और अगर 200 ml से ज़्यादा की पैकेजिंग है तो एडिबल ऑयल है। और बाद में जाकर के हालाँकि इसमें यह कहा गया, बाद में जाकर के यह कहा गया कि नहीं, पैराशूट इज अ कॉस्मेटिक। बाद में और उसको फिर इंटरप्रेट किया गया कि देखो तुम कुछ भी नाम दे दो, लेकिन हम तुमको खिलवाड़ नहीं करने देंगे शब्दों के साथ। तुम शब्दों के साथ खिलवाड़ कर रहे हो और उसका गलत फायदा उठा रहे हो। तो उस केस में पैराशूट ने फिर अपनी नई एक सीरीज भी निकाली, पैराशूट एडवांस्ड, और पैराशूट एडवांस्ड को स्पेसिफिकली उन्होंने फिर बालों के लिए ही एडवर्टाइज किया कि हाँ ये बाल में लगाने का, नहीं तो फिर अदरवाइज बड़ा ही इन जनरल रखते थे। वो कहते थे कि पैराशूट है और वो खाने के लिए भी है और आप उसको फिर अगर बाल में लगाओ तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो interpretation of law is a very very interesting topic. So what does this particular rule say? This rule says that a word, a statute should be understood in its ordinary, natural, popular या grammatical meaning. A statute must be construed in this way only, unless such a construction leads to absurdity or the content or the object of the st- statute suggest a different meaning. यानी any word, वापस से, any statute should be understood in its ordinary, natural, popular या grammatical meaning. Ordinary, natural, popular या grammatical meaning. Pong, popular, ordinary, natural, grammatical. Popular, ordinary, natural या grammatical meaning. Unless, unless such a construction, गन्ने जैसे, unless such a construction leads to absurdity or the object of the statute will suggest a different meaning. The object of the statute suggests a different meaning, तो हम उसको अलग मतलब ले सकते हैं। अच्छा, नहीं दिया नहीं, उतने टाइम तक का टैक्स उसके ऊपर नहीं लगा। बाद में जा करके उनके ऊपर में ऐसा रूल बनाया गया कि हाँ ऐसे ऐसे करके अगर है तो गवर्नमेंट ने अपनी चीज़ों को अमेंड किया, उसमें लिखा गया कि हाँ ये ये चीज़ें ऐसे ऐसे करके टैक्सेबल होंगी, ठीक है। द मिसचीफ रूल, यानी उन्होंने एक तरीके से टैक्स बचा लिया। वीको टर्मरिक ही देखो, अरे उन्होंने टैक्स, उन्होंने कह करके कि हाँ आयुर्वेदिक क्रीम है, उन्होंने बचाया कि नहीं बनाया, लेकिन असल में तो कॉस्मेटिक है या नहीं है। कॉस्मेटिक मतलब वो चीजें जो कि आपके सौंदर्य के निखार के लिए किया जा रहा है। आयुर्वेदिक क्रीम मतलब जो कि आपके एक तरीके से एक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज कैरी करता हो, ठीक है। और विको टर्मरिक जहां तक हमको ध्यान है बचपन से अगर हम ऐड देखते आ रहे हैं तो उसको सौंदर्य के निखार करके दिखाया जाता है कि लगाओ तो फिर हल्दी वाला एकदम पूरा, हमको लगता है पहले हल्दी की जगह विको टर्मरिक ही लगाया जाता होगा। तो द मिसचीफ रूल या Heydon's Rule, इस पे आते हैं। अगला लॉ है अपना मिसचीफ रूल या Heydon's Rule. अब ये भी बड़ा मजेदार है, ये भी बड़ा मजेदार है, इसकी केस स्टडी बताएं। Heydon's Rule, इसमें समझना, इसमें क्या हुआ था, बहुत इतिहास में तो नहीं जाएंगे, आपको ऊपर ऊपर समझाते हैं। इसमें क्या हुआ था कि पहले यूके के सिस्टम की बात कर रहे हैं, किंग और चर्च दो अलग-अलग बॉडीज होते हैं जिनके बीच में पावर क्लैश होता था, ठीक है। एक किंग होता था और एक चर्च होता था, दोनों के बीच में पावर क्लैश चलता था कि कौन ज्यादा पावरफुल है। ऑब्वियसली किंग ज्यादा पावरफुल था, लेकिन चर्च, चर्च का जो हेड होता था पोप, तो पोप भी बहुत पावरफुल था क्योंकि उसकी भी अपनी फॉलोइंग थी। अब कहने को तो किंग ही अपना हेड है, पावरफुल वही है, लेकिन पोप भी एक सफिशिएंटली पावरफुल पर्सन था। अब जो पूरी की पूरी जमीन थी वो किसके कब्जे में होती थी? किंग के कब्जे में। लेकिन उस समय की बात है कि चर्च भी बहुत बड़ा पीस ऑफ लैंड अपने पास होल्ड करके रखता था। अब किंग को ये सुहाता नहीं था, राजा सोचता था अरे चर्च अपने पास में इतनी जमीन क्यों रखा हुआ, ठीक है। तो एक एक्ट पास किया गया, उस एक्ट का नाम था, उस एक्ट का नाम था, क्या मैंने कहीं पे इसका नाम, अच्छा अपने नोट्स में लिखा था, वो नोट्स सही है। आ, उस एक्ट का नाम था रिलीजियस लैंड एक्विजिशन ऐसे करके कुछ था, यानी कोई रिलीजियस बॉडी अगर कोई ऐसा कोई लैंड अगर एक्वायर करके रखी हुई तो उससे जुड़ा हुआ एक एक्ट था, ठीक है। एक्ट का नाम भी मेरे को एग्जैक्ट नहीं ध्यान आ रहा। तो बाद में क्या हुआ, उस एक्ट के तहत चर्च जितना भी पीस ऑफ लैंड होल्डिंग वगैरह रख रहा था, कोई रिलीजियस बॉडी अगर होल्ड कर रहा था तो वो सबका सब किंग के अंडर आ जाएगा, राजा के अंडर आ जाएगा, ठीक है बात यहाँ तक। अब इससे दिक्कत किसको होने वाली थी?
चर्च को, ठीक है। अब समझो उस समय होता क्या था, यूके के अंदर में एक होल्डिंग की कॉपी दिया जाता था। तो एक चर्च था ऑटर, उसके पास में भी ढेर सारी जमीन थी, तो उन्होंने एक होल्डिंग की कॉपी दी थी। होल्डिंग की कॉपी का मतलब जैसे हम लोग लीज देते हैं, किसी को लीज पे देते हैं, किसी को किराए पे देते हैं, तो किराए पर लोगों को जमीनें दी हुई थी। अब बताइए राजा साहब का मेन पर्पस क्या था? राजा साहब का मेन पर्पस था कि वो चर्च का उस पे से कंट्रोल हटाना चाहते थे। तो उन्होंने उस कानून में यह भी लिखा था कि जिनके पास पहले से जमीनें पड़ी हुई हैं, जिनके पास जमीनें पहले से पड़ी हुई हैं, उनको इस बात से कोई भी दिक्कत नहीं किया जाएगा, उनको यहां से हटाया नहीं जाएगा, ठीक है। उनकी जो अपनी होल्डिंग यानी उनकी जो किराएदारी है वो चलती रहेगी, उनकी किराएदारी चलती रहेगी, उनको उससे नहीं हटाया जाएगा। बस वो कंट्रोल चर्च के पास से हट करके किसके पास आ जाएगा? किंग के पास आ जाएगा। तो इससे जो लोग वहां पे अपनी किसानी करते थे उस जमीन पे, उनको भी कोई दिक्कत नहीं थी, उनकी अपनी किसानी चलती रहेगी। अब इसी प्रकार से ये केस आगे बढ़ा और इसके अंदर में बाद में चर्च ने उस उस ऑटर चर्च ने क्या किया कि अपनी जमीन को अलग अलग लोगों को बांटना शुरू किया। अब उनको लगा कि ऐसा कानून आने वाला है, उस समय आया नहीं था, ऐसा कानून आने वाला है तो हम फटाफट क्या करते हैं, अपनी जमीन को कुछ कुछ लोगों को बांट देते हैं। और उसको बांटने से क्या होगा, फिर जब वो कानून आएगा तो हम कह देंगे कि भाई ये जमीन तो मेरी पहले से बटी हुई है, ये जमीन तो पहले से बटी हुई है, उसका किराया भी चर्च के पास ही जाता, ये जमीन तो पहले से बटी हुई है, तो फिर वो जमीन डायरेक्टली किंग जो है एक्वायर, किराए के लिए I am not sure किसी पास जाएगा, लेकिन वो जमीन अल्टीमेटली अगर मेरे ही दिए हुए किसान के पास है तो वो किसान के पास ही रहेगी, उसको राजा डायरेक्ट अपने कंट्रोल में नहीं लेगा, उसकी किसानी चलती रहेगी, ठीक है। अब चर्च क्या दिमाग लगाता है, वो अपनी एक वफादार को बुलाता है और वो कहता है इधर आओ, हम तुमको जमीन देते हैं। अब मान लो अगर इसके अंदर में हेडन के पास में अगर जमीन है और हेडन हमारा वफादार है, हेडन के पास अगर जमीन है और हेडन अगर हमारा वफादार है, तो एक तरीके से जमीन किसके पास है, हमारे ही पास है ना, यस और नो। तो बाद में चर्च ने कहा कि भैया आप ही ने तो नियम बनाया था कि अगर किसी किसान के पास जमीन है तो फिर वो जमीन उसी के पास रहेगी, आप उसको छीनोगे नहीं। लेकिन फिर कहा गया कि ये तो कोर्ट ने बदमाशी की, सॉरी चर्च ने ये बदमाशी किया है। इस केस में उसका वो जो चर्च का हेडन को वो जमीन देना वैलिड माना जाएगा कि इनवैलिड माना जाएगा? इनवैलिड माना जाएगा, क्योंकि ये जो ट्रांसफर किया गया है ये किस लिए किया गया है, बदमाशी से किया गया है, इसलिए किया गया है ताकि हमारे लॉ के पर्पस को डिफीट किया जा सके, हमारे लॉ के पर्पस को डिफीट किया जा सके।
जैसे इंडिया में भी एक कानून आया था, इंडिया में कानून आया था लैंड एक्विजिशन से जुड़ा हुआ। अब लैंड एक्विजिशन से जुड़ा हुआ एक मान लो ये कानून है कि अगर किसी के पास में लैंड सीलिंग का कानून आया था, अब लैंड सीलिंग का मान लो ये कानून है कि अगर किसी के पास एक लिमिट से ज्यादा जमीन है तो उस जमीन को सरकार एक्वायर कर लेगी। अब जैसे ये कानून आएगा हम उसको अलग-अलग लोगों को बांटना शुरू कर देंगे। हम कहेंगे अपने भाई बहनों को बुला करके इधर आओ, थोड़ा तुम्हारे नाम, थोड़ा तुम्हारे नाम, थोड़ा तुम्हारे नाम। तो हम तो उस कानून से बच जाएँगे कि नहीं बच जाएँगे? बच जाएँगे। लेकिन ऐसा करके सरकार का पर्पस डिफीट हो गया कि नहीं हो गया? डिफीट हो गया। सरकार का मेन पर्पस क्या था कि जिनके पास एक हद से ज्यादा जमीन है उसका कंट्रोल ले लेना और उसको बाकी लोगों में बराबरी तौर पे बांट देना। समझे कि नहीं समझे? तो अगर, अगर आपने ऐसा कुछ किया जिससे कि इस पे दिक्कत आ रही है तो सरकार उसको ऐसा करने नहीं देती। Is it clear और नॉट? समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो ये था आपका मिसचीफ रूल। मिसचीफ रूल कहता है, लॉ का INTREPRETATION है, मिसचीफ रूल कहता है कि आप लॉ का मिसयूज नहीं कर सकते, और जब भी ऐसा कोई मैटर अराइज होता है तो आपको ये चार नियम हैं जो कि लगाने चाहिए। अब लिखने वाली बात पे हम बताते हैं, ये चार नियम हैं जो कि आपको लगाने चाहिए। कौन से चार नियम लगाने चाहिए? ऐसा ही हुआ था उस केस में भी, तो हेडन के पास में जो जमीन ट्रांसफर हुई थी उसको क्या माना गया? इनवैलिड। तो ये बहुत पुराना केस था और उस समय जो जज ने डिसीजन लिया, जो उनकी जुडिशरी ने डिसीजन लिया, उन्होंने ग-, कहा कि जब भी ऐसा केस आएगा हम लोग के सामने, हम लोग चार नियम लगाएँगे। हम लोग क्या लगाएँगे? चार नियम लगाएँगे और इन चार सेंटेंसेस के बदौलत हम लोग आंसर करेंगे कि आखिर ये सही है या गलत है, इसका कौन सा INTREPRETATION सही है। <clears throat> व्हाट वाज दी, देखना चार सवाल पूछेंगे। पहला सवाल क्या? What was the common law before the making of act? बोलो, what was the common law before the making of act? तो क्या, क्या हमारे लैंड एक्विजिशन के एक्ट से आने से पहले या लैंड सीलिंग एक्ट के आने से पहले कोई एक्ट था? तो जवाब आया उससे पहले कोई एक्ट नहीं था। ठीक है। What was the mischief and defect for which the common law did not provide? तो ये जो एक बहुत ओवर होल्डिंग ऑफ लैंड, चाहे चर्च का मान लो या इंडिया का मान लो, ओवर होल्डिंग ऑफ लैंड, उसके रिगार्डिंग हमारे यहाँ पे कोई भी लॉ नहीं था।
What remedy did the parliament had resolved and appointed to cure? इन्होंने रेमेडी ये निकाला कि जितना भी एक्स्ट्रा जमीन होगा उसको सरकार अपने कब्जे में ले लेगी। और true reason for the remedy क्या था? ताकि उससे उस जमीन को लोगों के बीच में बराबरी में बांटा जा सके। तो आप इन चार रीजंस को पकड़ो, इन चार सेंटेंसेस को पकड़ो और फिर इंटरप्रेट करो कि क्या ये पर्पस सर्व हो रहा है। तो इसका मतलब अगर आपने बेवजह ही अपने लोगों में अगर इस जमीन को बांट दिया तो आप हमारा जो रीजन है उसको डिफीट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? कर रहे हो कि आप इसको लोगों में बराबरी का बंटवारा करने दे रहे हो कि नहीं करने दे रहे हो? नहीं करने दे रहे हो। अगर आपने अपने परिवार में उसको बांट दिया then the true object of the act is defeated. Hello, church ने किसी इसको ऐसे इंसान को बांट दिया जो कि उसी का वफादार है, तो इससे बताइए हमारा जो ट्रू पर्पस है वो डिफीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है। तो यही चीज है कि what was the true reason of the remedy. किसी को भी, किसी को भी दें, आपका पर्पस देखा जाएगा, आपका क्या पर्पस था, क्या आप भी वही पर्पस सर्व कर रहे हो जो कि एक्ट पर, पर्पस सर्व करना चाह रहा था, क्या आप भी बराबरी का बंटवारा चाहते हो? अगर नहीं तो फिर उसको इनवैलिड मान लिया जाएगा। ठीक है, वो पर्पस समझ में आ जाता है ना। हाँ, अगर आप किसी स्ट्रेंजर को दे रहे हैं तो, लेकिन स्ट्रेंजर को दिया है नहीं दिया है वो भी तो बातें सामने आ जाएँगी ना। आप वही कह रहे हैं, आप देखिए बार बार आप लोग उसी चीज पे कह रहे हैं कि अब कोर्ट कैसे साबित करेगा कि वो स्ट्रेंजर है कि हमारा अपना है, ये है कि वो है, तो वो सारी चीजें ना एक अलग Interpretation पे आ जाती हैं, जिसका मामला हमको जुडिशरी पे छोड़ना होगा कि जज की अपनी दिमाग क्या कहती, जज का भी तो अपना दिमाग चलेगा, तो वो देखेगा आपने अपने रिलेटिव्स में किसी को भेजा है या फिर डायरेक्ट कोई इन्फ्रेंस है, कोई लिंक है, क्या है उसके अंदर में, तो वो चीजें आपको देखनी पड़ेगी। ठीक, तो what was the common law before the making of the act? आप लोग जो कह रहे हो वो सबका सब क्या है? Literal construction. आप लोग उसको लिटरली कंस्ट्रक्ट कर रहे हो। अब हम कहें लिटरल कंस्ट्रक्शन छोड़ो, उस एक्ट का ऑब्जेक्टिव भी समझो। तो उस एक्ट के ऑब्जेक्टिव को अगर तुम डिफीट कर रहे हो तो फिर ऐसा नहीं चलेगा। वापस से पढ़िए, मिसचीफ रूल या Heydon's Rule, इसी को हम लोग कहते हैं, अ, रूल ऑफ पर्पसिव कंस्ट्रक्शन।
इसी प्रकार से इसका एक और नाम है, एक और नाम है, ठीक है, एक पर्पसिव कंस्ट्रक्शन है और एक और नाम है, आपके साथ में शेयर कर लेंगे। Again I had written it down in the notes. तो चार सवाल हैं जो कि आपको पूछने पड़ेंगे। क्या? What was the common law before the act, what was the mischief and the defect for which the common law did not provide, what remedy the parliament had resolved to cure the disease of the Commonwealth, and the true reason of the remedy. ठीक है, क्लियर है क्या ये बात? अच्छा, इसी में और एक, और एक फेमस केस स्टडी है, और एक फेमस केस स्टडी है। Let me just open the case study for, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप इसमें एग्जाम्पल्स सुनेंगे उतना ज़्यादा आपको इस चैप्टर के बारे में क्लैरिटी आती जाएगी। केस स्टडी का नाम है Hughes versus Smith, Hughes versus Smith या स्मिथ वर्सेस ह्यूज। ठीक, तो <coughs> basically this was an act, there was an act which was passed in some foreign country relating to prostitution, ठीक है, and, uh, this particular act, this was a fa- very famous case study which is usually used in this particular, uh, doctrine. इसमें कहा गया था कि it is invalid, the prostitution business is invalid, और उसमें एक्ट में जो वर्डिंग इस्तेमाल किया गया था, the wording which was used was that it is invalid in any public place. It was invalid in any public place. You cannot, you cannot, uh, solicit any client, you cannot call any client on any public place. Now, uh, Smith was a lady who was engaged in the same business. Now what she was doing, she was soliciting the clients from her balcony. ठीक है, अब वो अपनी बालकनी से इस बिजनेस को सोलिसिट कर रही थी, उसको मैनेज कर रही थी। अब ये केस जब कोर्ट में गया तो Smith put an argument, Smith ने कहा कि I am not using any public place, I am at my balcony. वो बालकनी अगर रोड फेसिंग है तो फिर उसके अंदर में हम कुछ नहीं कर सकते। तो कोर्ट ने कहा कि देखिए यहाँ पे आप लॉ का मिसयूज कर रही हैं। जो लॉ आया था प्रिवेंटिंग और prohibiting the, uh, business of prostitution, it said कि रोड्स, बाकी सारी चीजें public places, but it does not mean कि आप बालकनी का प्राइवेट प्लेस है तो आप उसको यूज कर लेंगे। It shall include that place also.
तो कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने यही मिस्चीवियस रूल लगाया कि आप इसका एक मिस्चीवियस इंटरप्रिटेशन नहीं कर सकती हैं, and in that case Smith was held to be liable. उनको ऐसा मिस्चीवियस इंटरप्रिटेशन करने नहीं दिया गया। Is this clear और नॉट? समझ में आया कि नहीं आया? This was the case study of Smith versus Hughes, जिसमें, अ, पब्लिक प्लेस शब्द का मिसयूज किया गया था और कहा गया कि balcony is not included in public place, but still, जैसे अगर हम कहें, हम इसी चीज को अगर कहें कि smoking is, smoking is banned in public places, smoking is banned in public places, और अगर आप अपनी बालकनी पे खड़े होकर के स्मोकिंग कर रहे हो लेकिन उसका इफेक्ट अगर बाकी जगहों पे भी जा रहा है, तो क्या आपके लिए वो वैलिड है? नहीं, उस, उसका एक एडवर्स इफेक्ट जा रहा है, तो you can not, can you misuse the word public place? No, you can not misuse, क्योंकि कोर्ट उसमें क्या लगाएगा? मिसचीफ रूल या Heydon's rule. Is this clear? दो ही, दो ही रूल्स हुए हैं अभी। अच्छा, एक और तीसरा सुन लो, एक और तीसरा सुन लो। रूल ऑफ, फटाफट समझा रहे हैं, बस पाँच मिनट रुको। Rule of ejusdem generis, बोलो क्या है? Rule of ejusdem generis. जैसे मान लो अगर मैंने आपसे कहा, मान लो अगर मैंने आपसे कहा कि, uh, there is a particular law, there is a particular law या देयर इज अ मीटिंग जिसके अंदर में CA, CS, BCom और बाकी सारे स्टूडेंट्स इनवाइटेड हैं, CA, CS, BCom वगैरह के स्टूडेंट्स इसमें इनवाइटेड हैं, ठीक है, CA, CS, BCom and others, तो उसके अंदर में CMA वाला बच्चा जा सकता है क्या? एक मीटिंग उसमें CA, CS, BCom वगैरह के बच्चे इनवाइटेड हैं, तो उसमें B-, अ, अ, CMA वाला बच्चा जा सकता है? जा सकता है। उसके अंदर में MCom वाला बच्चा जा सकता है? जा सकता है। उसमें IIT साइंस वाला बच्चा जा सकता है? क्यों? क्योंकि सर CA, CS, BCom वगैरह का मतलब कि कॉमर्स से जुड़े हुए कोर्सेज की बात हो रही थी ना, यस और नो? तो हर एक चीज का अपना एक जीनर होता है और उस जीनर के साथ में ही आप उस लॉ को इंटरप्रेट करते हैं। तो the law must be interpreted according to the genre, जिस जीनर को वो बिलोंग कर रहा है। तो अगर कोई एक वर्ड इस्तेमाल किया गया है स्टैट्यूट के अंदर में, it must be interpreted according to the genre in which it is used. ठीक है, सो ये कौन सा रूल है बताइए? Rule of ejusdem, ejusdem generis. जैसे अगर हम कहें कि, uh, this, uh, this rule shall apply to This rule shall apply to dogs, cats, या you can keep, you can keep dogs, cats, uh, rabbits at home. तो कैट्स आ गए तो आप शेर भी ला करके रख सकते हो अपने घर पे, क्यों? डॉग, कैट, रैबिट का मतलब क्या हुआ? डोमेस्टिक एनिमल। देखिए छुट्टी के टाइम पे इस बच्ची का दिमाग बड़ा तेज काम करता है। डॉग, कैट, डोमेस्टिक एनिमल्स, तो डोमेस्टिक एनिमल्स का ही इसका मतलब था। तो अगर लिखा हुआ है अदर्स, तो that others word will be linked to the words used before. Is this clear और not? This is called as rule of ejusdem generis. Thank you so much students, next class में मिलते हैं।